यह हमने 4 wheel बंद कर दिया इसका अब यह 2 wheel पे चल रहा है अब देखते हैं कैसी क्या performance रहती है देखिए यह केवल पीछे के टायर दम लगा रहे है देख सकते हैं आप जैसे ही 4 wheel बंद किया है टेक्टर में स्लिपेट की समस्य आने लगी है और देखिए कितने राउंड ले रहा है टेक्टर देखिए खीच नहीं पा रहा है अब बार बार हाइड्रोलिक को छेड़ना पड़ेगा कि ओन कर लो लगा लो 4 wheel हाँ देखिए अब आप जैसे ही 4 wheel on किया है देख सकते हैं आप स्पीट एक्टर की कितने अच्छे से बढ़ रहा है और कितने तेजी से काम कर रहा है